हेलो Taurus, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए अक्टूबर 2020 की लव टैरो रीडिंग। सबसे पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं या आपने अभी तक इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, आप वीडियोस देखते हैं, आपके साथ रेजोनेट करती हैं, आपको पसंद आती हैं, तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। और चलिए जी Taurus, देखते हैं कि अक्टूबर मंथ आप लोगों के लिए क्या लेकर आ रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। सबसे पहले सेट में हम देखेंगे कि आपकी क्या एनर्जीज़ हैं, आप क्या महसूस कर रहे हैं, आप क्या फील कर रहे हैं। दूसरे सेट में हम देखेंगे कि आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं और तीसरे सेट में हम देखेंगे कि फाइनली अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Taurus, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं wheel of fortune reverse and deception and envy. और डिसेप्शन एंड एनवी का कार्ड बहुत ही क्लियरली मुझे कह रहा है कि हो सकता है कुछ टाइम से आपको ऐसी फीलिंग हो रही हो कि आपके Partner हंड्रेड परसेंट इस relationship में नहीं हैं, जो अटेंशन उनको आपको देनी चाहिए वो नहीं दे रहे हैं, जिस तरीके से उनको इस relationship में रहना चाहिए वैसे वो नहीं है। कुछ Taurus के लिए मुझे लिटरली दिख रहा है कि उनको ऐसा लग रहा है कि उनके Partner उनके अलावा किसी और को ज़्यादा अटेंशन दे रहे हैं, किसी और से ज़्यादा बातचीत कर रहे हैं, किसी और से ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, क्योंकि आपके Partner के लिए यहाँ पे थ्री ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड है। और अगेन मैं कहूँगी ये मुझे सबके लिए नहीं दिख रहा है, कुछ Taurus के लिए दिख रहा है। और दोनों ही सिनेरियो में आपको किसी तरीके की जेलसी महसूस हो सकती है, आपको ऐसे लग सकता है कि आपके Partner इस relationship में फेयर नहीं है, आपको चीट कर रहे हैं, आपको धोखा दे रहे हैं। मैंने हमेशा कहा है कि थर्ड पार्टी की ही वजह से चीटिंग नहीं होती है। अगर जो अटेंशन आपको आपके Partner को देनी चाहिए वो नहीं दे रहे हैं या जो आप डिज़र्व करते हैं वो आपको नहीं मिल रहा है, तो भी वो एक तरीके की चीटिंग होती है। तो किसी भी तरीके की एक चीटिंग, एक जेलेसी आप बहुत टाइम से या अक्टूबर स्टार्टिंग में महसूस कर सकते हैं इस relationship में अपने Partner के लिए। यहाँ पे the wheel of fortune reverse का कार्ड मुझे कह रहा है कि कभी तो आपको ऐसे लगता है चीज़ें बहुत अच्छी चल रही हैं, कभी आपको लगता है कि जिस डायरेक्शन में आप चाहते हैं उस डायरेक्शन में नहीं चल रही हैं। बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन इस relationship में चल रहे हैं। अगेन मैं कहूँगी कभी आप ग्रेट फील करते हैं, कभी आप बहुत ज़्यादा लो फील करते हैं। एक स्टेबिलिटी इस relationship में नहीं है, बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन काफ़ी टाइम से हो सकता है चल रहा हो इस relationship में। और अक्टूबर स्टार्टिंग में भी ऐसी ही एनर्जीज मुझे दिख रही हैं। यहाँ पे ten of pentacles reverse and passion ignited के भी कार्ड्स हैं और ये कार्ड्स दो तीन चीज़ें बोलते हैं। टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स कहता है हो सकता है कुछ Taurus के घर में कोई फैमिली गेट टुगेदर हो, कोई फैमिली रीयूनियन हो या किसी तरीके की सेलिब्रेशन हो जिसके लिए वो बहुत ज़्यादा एंथुजियास्टिक हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रहे हैं। अदरवाइज टेन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स इन जनरल कहता है कि आप एक लॉन्ग टर्म अपने Partner के साथ relationship चाहते हैं, आप एक कमिटमेंट चाहते हैं, आप एक स्टेबल एनर्जीज चाहते हैं, आप उनके साथ अपनी फैमिली स्टार्ट करना चाहते हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि उनकी फैमिली की तरफ से एक इंटरफेरेंस इस लव लाइफ में, इस relationship में हो रहा है, फैमिली की तरफ से कुछ प्रेशर है जिसकी वजह से आप परेशान हैं। डीपर लेवल पे आप एक नई बिगनिंग चाहते हैं इस relationship में, फिर से चीज़ों को नए तरीके से स्टार्ट करना चाहते हैं, लेकिन शायद आपको आपके Partner की तरफ से उतना सपोर्ट नहीं मिल रहा है, नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे the chariot reverse and triumph के भी कार्ड हैं और ये कार्ड्स कह रहे हैं कि आपकी तरफ से काफ़ी ईगो इश्यूज भी रह सकते हैं, सेल्फ रिस्पेक्ट आपकी तरफ से एक बड़ा मुद्दा रह सकता है। आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं लेकिन उतने इनिशिएटिव्स, उतने एक्शन नहीं ले रहे हैं और अपनी फीलिंग्स, अपने इमोशंस को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करते हुए मुझे दिख रहे हैं। किसी तरीके की एक you know आपके लिए हो सकता है इस relationship में जीत और हार का सवाल हो गया है। आप अपने Partner को हासिल करना चाहते हैं या कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि वो अपने Partner को जीतना चाहते हैं, किसी भी तरीके से हासिल करना चाहते हैं। अगेन मैं कहूँगी कि ईगो इश्यूज़ हैं और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि ट्रैवल प्लान्स हैं वो डिले हो रहे हैं, किसी तरीके की मूवमेंट आप आगे चाह रहे हैं, बट अगेन मैं कहूँगी उतने इनिशिएटिव्स, उतने एक्शन लेते हुए नहीं दिख रहे हैं। और अब देखते हैं Taurus की आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं, आपके Partner क्या महसूस कर रहे हैं। तो आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं nine of wands and positive movement forward. तो Taurus, मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा हो रहा है, बट आपके Partner ऐसा महसूस कर रहे हैं कि भाई उन्होंने इस relationship को बहुत दिया है, बहुत एफर्ट्स करे हैं, लेकिन आपकी तरफ से उनको वो रिस्पॉन्स नहीं मिला, वो बहुत थक गए हैं, किसी लेवल पे एक हर्ट महसूस कर रहे हैं, किसी लेवल पे एक थकावट महसूस कर रहे हैं, किसी लेवल पे गिव अप करते हुए मुझे दिख रहे हैं। उनको ऐसा लग रहा है कि भाई और स्टैमिना और स्ट्रेंथ उनके अंदर नहीं है इस relationship को आगे लेकर जाने के लिए, और एक पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड करते हुए दिख रहे हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि लिटरली उनके Partner मूव ऑन करना चाहते हैं, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि कोई पॉजिटिव इनिशिएटिव्स ले रहे हैं अक्टूबर स्टार्टिंग में, कुछ एफर्ट्स कर रहे हैं इस relationship को बेटर करने के लिए।
लेकिन यहाँ पे three of cups reverse and financial and material changes के भी कार्ड्स हैं। ये कार्ड बहुत ही क्लियरली मुझे कहता है कि उनकी लाइफ में प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड, पैसे से रिलेटेड, टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड कुछ इश्यूज़ रह सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स रह सकते हैं। थ्री ऑफ कप्स का कार्ड मुझे कह रहा है कि उनके भी घर में कोई सेलिब्रेशन रह सकती है, कोई गेट टुगेदर रह सकता है जिसको वो शायद इतना इन्जॉय नहीं कर रहे हैं, अटेंड नहीं कर रहे हैं। या फिर हो सकता है अगेन Taurus की आपके Partner आपके अलावा भी किसी और से बातचीत कर रहे हैं, मिल रहे हैं, इंटरैक्ट कर रहे हैं। By the end of October उनके लिए भी मुझे ट्रैवल प्लान्स डिले होते हुए दिख रहे हैं और बहुत स्पीड से चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन उतनी स्पीड नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेके कंफ्यूज्ड हैं। एक क्लैरिटी लाना चाहते हैं, फोकस लाना चाहते हैं, फोकस नहीं कर पा रहे हैं इस relationship पे, अपनी लव लाइफ पे। और यहाँ पे सॉलिट्यूड का कार्ड मुझे कहता है कि या तो बहुत ज़्यादा अकेलापन महसूस कर रहे हैं या एक अकेलापन चाह सकते हैं, चीज़ों को और समझना चाहते हैं, चीज़ों को और ज़्यादा अगेन मैं कहूँगी अंडरस्टैंड करना चाहते हैं। तो ये थी आपके Partner की एनर्जीज़। अब देखते हैं कि अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो अक्टूबर मंथ के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं five of cups and truth, और ये दोनों ही एकदम से कॉन्ट्ररी कार्ड्स हैं। फाइव ऑफ कप्स का कार्ड मुझे कहता है कि जो भी चीज़ें आपके relationship में आपके हिसाब से नहीं चल रही, आपके मुताबिक नहीं चल रही हैं, आप उस पर बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। Taurus, यहाँ हो सकता है ये एनर्जीज़ आपके Partner की भी हैं, कुछ मिस्टेक्स आपसे हुई हैं, आपके Partner से हुई हैं, उस पर आप दोनों या आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। कुछ रिग्रेट्स रह सकते हैं, काश ऐसा ना कहा होता, काश ऐसा ना बोला होता, काश वो चीज़ नहीं हुई होती तो बहुत अच्छा रहता। तो ऐसे थॉट्स बहुत ज़्यादा आपके माइंड में चलते हुए दिख रहे हैं। नीचे यहाँ पे ट्रुथ का कार्ड मुझे कह रहा है कि कुछ चीज़ों को आप एक्सेप्ट नहीं करना चाहते हैं, डीपर लेवल पे कुछ चीज़ों को आप जानते हैं लेकिन देखना नहीं चाहते हैं। यहाँ पर भी टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड है और ये कार्ड भी वही चीज़ बोलता है कि आप बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं। और यही एक रीज़न है यहाँ पे मेंटल कॉन्फ्लिक्ट का कार्ड मुझे कह रहा है बहुत ज़्यादा आपके माइंड में स्ट्रेस रह सकता है, टेंशन रह सकती है, आप किसी चीज़ को लेके टू माइंड्स में रह सकते हैं। यहाँ पे वर्थ वेटिंग फॉर का कार्ड है। एक मन आपका कहता है कि आपको आपके Partner की वेट करनी चाहिए, एक मन आपका कहता होगा कि आप मूव ऑन कर जाएं। तो सबके लिए यहाँ पे डिफ़र कर सकता है, बट अगेन मैं कहूँगी किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा एक मेंटल कॉन्फ्लिक्ट दिख रही है, जो चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, कुछ मिस्टेक्स हुई हैं, उन पे आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे हैं। यहाँ पे एक्सप्रेस योर लव का भी कार्ड है और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली मुझे कह रहा है कि जो भी चीज़ें you know आप फील कर रहे हैं अपने Partner के लिए, यहाँ पे लव है, लेकिन ये कोई भी चीज़ हो सकती है, सबके लिए डिफ़र कर सकता है। आप कुछ कहना चाहते हैं, आप नहीं कह रहे हैं। यहाँ पे भी हमने देखा कि आप अपनी फीलिंग्स, इमोशंस को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मैं यही कहूँगी Taurus की ज़रूर अगर कोई भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है, आप उसको कम्युनिकेट करें, आप उसको एक्सप्रेस करें। अगर आप गुस्सा महसूस कर रहे हैं, लव महसूस कर रहे हैं, तो ज़रूर एक बारी आप क्लैरिफाई करें। चाहे फिर you know कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि वो इस relationship में ना रहना चाहें या रहें, लेकिन अपने माइंड में कोई भी चीज़ ना रखें क्योंकि उसकी वजह से काफ़ी परेशानी आप महसूस कर सकते हैं। और यहाँ पे फाइव ऑफ कप्स का भी कार्ड हमें बहुत ही ज़्यादा क्लियरली कहता है कि all is not lost in this relationship. कुछ चीज़ें हैं जिन पे आप वर्क करेंगे तो ये relationship बेटर हो सकता है। थोड़ा सा आपको अपना फोकस या आप दोनों को अपना फोकस शिफ्ट करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा एक पॉजिटिविटी इस relationship में लाने की ज़रूरत है। और अगर आप नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं जो भी चीज़ आपको बॉदर कर रही है, परेशान कर रही है, तो आप ज़रूर उसको कहें, क्योंकि मिसकम्युनिकेशन बहुत बड़ा रीज़न होता है relationship में प्रॉब्लम्स का, इश्यूज़ का। और शायद हो सकता है Taurus की by the end of October आप ऐसा कर भी रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल्स और अवेयरनेस के कार्ड्स हैं और ये दोनों ही कार्ड्स कहते हैं कि किसी तरीके की एक नई बिगनिंग हो सकती है और ये नई बिगनिंग एक स्टेबिलिटी ला सकती है, एक सिक्योरिटी ला सकती है, एक कमिटमेंट ला सकती है। अगेन ये नई बिगनिंग सबके लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इस relationship में पुरानी बातों को छोड़ रहे हैं। अवेयरनेस का कार्ड मुझे कहता है कि फाइनली आपको एक्सेप्टेंस आ रही है, आप उन चीज़ों को देख रहे हैं जिनको आप इग्नोर कर रहे थे, आप चीज़ों को समझ रहे हैं, अंडरस्टैंड कर रहे हैं और अपने Partner के साथ एक नई बिगनिंग कर रहे हैं। ये दोनों ही नंबर वन कार्ड्स हैं, तो एक नई बिगनिंग की बात करते हैं। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इस relationship को छोड़ के आगे बढ़ना चाह रहे हैं, अकेले ही एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। अगेन ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफर कर सकता है। दोनों ही सिनेरियो में एक स्टेबिलिटी आती हुई दिख रही है, एक सिक्योरिटी आती हुई दिख रही है, आप बहुत अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं। यहाँ पे यू डिज़र्व लव का भी कार्ड है। हो सकता है पीछे आप बहुत ज़्यादा अपने आप को इग्नोर कर रहे थे, अपने ऊपर अटेंशन नहीं दे रहे थे, तो आप अपने ऊपर भी अटेंशन देते हुए दिख रहे हैं।
आपको ये रियलाइज़ हो रहा है कि भाई आप भी डिज़र्व करते हैं लव, आपको भी प्यार मिलना चाहिए। तो ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ मुझे अक्टूबर एंड में होती हुई दिख रही है। मोटा माटी अगर हम देखें Taurus तो मिड ऑफ अक्टूबर तक एनर्जीज़ बहुत ग्रेट नहीं दिख रही हैं, बट अगेन मैं कहूँगी कि टैरो कार्ड्स गाइडेंस के लिए ही होते हैं। अगर आप you know एक पॉजिटिविटी अपने relationship में लाते हैं, जो चीज़ें अच्छी हैं आपके Partner में, आपके relationship में, उस पर फोकस करते हैं और कहीं you know कुछ चीज़ों को अगर आप अक्टूबर स्टार्टिंग में ही एक्सेप्ट कर लेते हैं तो जो अक्टूबर एंड में हो रहा है, एक नई बिगनिंग हो रही है, एक पॉजिटिविटी आ रही है, वो पहले भी आ सकती है। और अक्टूबर एंड में तो मुझे एक पॉजिटिव डायरेक्शन में चीज़ें जाती हुई दिख रही हैं। आप स्टेबल दिख रहे हैं, आप सिक्योर दिख रहे हैं, आपके अंदर एक बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेके कॉन्फिडेंस आता हुआ दिख रहा है, एक्सेप्टेंस आते हुए दिख रही है। तो ये थी Taurus आप लोगों के लिए अक्टूबर 2020 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपका आंसर मिला है, आपको गाइडेंस मिली है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।